नमक और नीबू का बहुत ही बड़िया टिप्स लेके आई हो फ्रेंड्स इसके एक नहीं कई सारे फायदे दिखा है इस वीडियो में तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा फ्रेंड्स तो चलिए टिप्स शुरू करते हैं इसके लिए लेने है तीन नीबू तो यहाँ प इस और कट करके दिखा दे रही हूँ पहले 20 से कट कर दिया फिर घुमा करके फिर से कट कर लेना है ताकि नीचे से ये जुडा भी रहे और ये चार टुकड़े में हो गया है नीचे से लेकिन जुडा हुआ है अब एक बाउल में इसको रख देना है इस तरह से तीन इस तरह का सारे कटोरी में नमक भरके तयार कर लेना है तो यहां देखी रहेंगे दोस्तों कि हर एक कटोरी में नमक और नीबू तयार हो गया है अब इसके उपर डाल देना है अलकोहल तो हर एक कटोरी में दो से तीन चमच अलकोहल डाल देना है अगर नहीं हो आपके पास तो कोई भी floor cleaner या काँ साफ करने वाला जो cleaner आता है दो दो चमच हर एक कटोरी में डाल दीजेगा इस से ये tips और भी ज़्यादा powerful हो जाता है बहुत strong हो जाता है तो हर एक कटोरी में दो से तीन चमच डालना है अब ले लेना है थोड़ा सा लॉंग लॉंग पता ही किसी इस खुश्बू बहुत अच्छी होती है इंसेक्स वगरों को भगाने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है तो थोड़ा सा लॉंग लेकर कि एक कटोरी में डाल देना है लग दो अक्छे साथ लॉंग लिया है अब एक दालचीनी का टुकडा भी डाल देना है इसमें अब ये कटोरी बिल्कुल तयार होगी है इसका क्या यूज है वो आगे दिखाऊंगी आपको अब ले लेना है आपको फैबरिक कंडिशनर तो जो भी ब्रांड यूज करते हैं वो ले लीजेगा बहुत अच्छी इसके खुश्बू होती है तो बड़ी चमच ले लेना है इसको और नमक और नीवू वाली कटोरी में डाल देना है ये दूसरी वाली कटोरी है पहली वाली कटोरी में हमने लॉंग और दालचीनी डाला है ये दूसरी कटोरी है तो दो चम्मच डाल देना है और इसमें थोड़ा सा लॉंग भी डाल देना है इससे इसकी खुश्पू और भी ज़्यादा बढ़ जाती है अब ये तीसरी वाली जो कटोरी है इसमें भी लगभग एक चम्मस फाबरिक कंडिशनर को डाल देना है इसमें लॉंग दालचीनी बगर डालने की जरूरती है इसको ऐसे प्लेन ही रखना है और ये लिजे दोस्तों तीनों कटोरी तैयार होगा ये ये यूजटे लिए इसको तीन दिनों तक यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल खराब नहीं होगा तो जो कटोरी में लॉंग और दालचीनी उसको किचन में रख दीजिए ये इंसेक्स और छोटी-छोटी मक्षियों को भगाने के लिए बहुत ही बड़िया होता है और ये जो दूसरी कटोरी है जिसमें फैब्रिक कंडिश्टर लॉंग डाला हुआ है इसको आप बेडरूम में है लिविंग रूम में रख सकते हैं नमक और नीबू के वज़े से निकेटिव एनरजी दूर होती है साथी साथ फैब्रिक कंडिश्टर लॉंग के वज़े से बहुत अच्छी कुश्बू बनी रहती है पूरा घर खुश्बू से महकने लगेगा और यह जो तीसरी कटोरी है उसको बाथरूम में रख दिजे नीबू और फैब्रिक कंडिश्टर की भीनी भीनी कुश्बू बाथरूम के बद्वू को दूर कर देगा तो फ्रेंट से स्टिप्स को जरूर आजमा के देखिएगा बहुत योज़फूल